शब्द संसार के आज के अंक में मैं हूं उमाशंकर चौधरी और मेरे साथ हैं वरिष्ठ आलोचक प्रोफेसर मैनेजर पांडे। आज हम लोग जिस किताब की चर्चा करने जा रहे हैं इस अंक में, वह एक लेखक rajkamal chaudhary पर लिखी गई किताब है। इस किताब का शीर्षक है rajkamal chaudhary जीवन और सृजन। देवशंकर नवीन के द्वारा लिखी गई है किताब। जैसा कि हम सब जानते हैं कि देवशंकर नवीन ने rajkamal chaudhary पर बहुत शोध किया है। अभी उनकी ग्रंथावली भी सर छप कर आ रही है इनके ही संपादन में। यह एक मुकम्मल किताब है और मुझे लगता है शायद rajkamal chaudhary पर पता नहीं आपको सर जानकारी होगी, मतलब कोई rajkamal chaudhary पर मुकम्मल किताब अभी तक लिखी गई है या नहीं लिखी गई है?
नहीं है, स्वतंत्र आलोचना की किताब नहीं है थी, नहीं है, थीसिस है और नहीं तो लेख है।
जी हाँ, मेरे ख्याल से नहीं है। जी जी, rajkamal chaudhary का जितना काम था उस हिसाब से मुझे लगता है कि देवशंकर नवीन ने उन पर काम करके उसको हिंदी समाज के सामने लाने की भरपूर कोशिश की है। तो सर आप प्रकाश डालें इस किताब पर।
देखिए, rajkamal chaudhary हिंदी और मैथिली दोनों के लेखक थे, कवि और कहानीकार, उपन्यासकार, और उनका जो व्यक्तित्व था वह दोनों के लिए, हिंदी और मैथिली के लिए एक पहेली था, असमंजस था और दुविधा भी थी।
बराबर। जी जी। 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 जी।
पहेली मैंने समझ में नहीं आने लायक, असमंजस इस अर्थ में कि स्वीकार करें कि ना स्वीकार करें, दुविधा ये कि आकर्षण उनमें बहुत था, पर कुछ ऐसे तत्व भी थे जिससे लोग उनसे बचना चाहते।
जी। चाहते थे।
ये जो किताब है उसमें उनके जीवन और लेखन, सृजन जिसको कहा गया है, दोनों का समग्र विवेचन,
जी, जीवन और सृजन। विवेचन है। जीवन पर भी आप सही कह रहे हैं सर, बहुत है, क्योंकि उनके जन्म को लेकर, मृत्यु को लेकर, गांव, उनका असली नाम क्या है, हाँ, जितने विवाद है उस पर उन्होंने गंभीरता से विचार किया है।
सब, हाँ वो सब विवाद जो हैं विचार किया है।
जी
और rajkamal chaudhary जीवन और साहित्य में संपूर्ण रूप से विद्रोही थे।
जी जी।
किसी चीज को पहले से आती हुई किसी परंपरा को, मान्यता को वो स्वीकार नहीं करते थे। एक और महत्वपूर्ण बात यह है कि rajkamal chaudhary को स्वीकृति और सम्मान पाने की कोई चिंता भी नहीं थी।
नहीं थी, विद्रोही किस्म के थे।
वही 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 मैंने शुरू में ही कहा कि संपूर्ण रूप से विद्रोही।
जी जी, आपने सही कहा। जी जी बिल्कुल विद्रोही थे।
एक और बात है जो बहुत कम मिलता है, वे अपने जीवन और व्यक्तित्व के कटु आलोचक स्वयं थे।
जी। अच्छा।
हाँ दूसरों ने जो आलोचना की है वो की ही है, लेकिन वो स्वयं अपने जीवन की आलोचना करते रहते थे।
जी।
इसमें एक प्रसंग है rajkamal chaudhary की स्वीकारोक्तियों की।
जी।
उस स्वीकारोक्तियों को आप पढ़ें तो मालूम हो जाएगा कि वो कैसे अपने जीवन के आलोचक थे।
जी जी।
ये नवीन की यह आलोचना की किताब सुव्यवस्थित किताब है और rajkamal chaudhary को समझने में बहुत सहायक होगी हिंदी के पाठकों के लिए।
जी। पाठकों को।
नवीन ने ठीक ही लिखा है कि rajkamal chaudhary के जीवन और साहित्य के बारे में लगभग सब कुछ विवादास्पद है।
आपने जो विद्रोही कहा सर, उस पर एक पैराग्राफ में पढ़ दे रहा हूँ सर कि किस तरह नई कहानी आंदोलन चला, और ये आप सर बेहतर जानते होंगे कि उस समय rajkamal chaudhary ने किस तरह नई कहानी आंदोलन से बिल्कुल बाहर रह करके अपना लेखन करते रहे।
हाँ पढ़ो। हाँ एकदम किया। हम्म।
नवीन जी ने बहुत बढ़िया इस पर लिखा है। विचित्र बात यह है कि देवशंकर अवस्थी सन उन्नीस सौ बासठ में नई कहानी को एस्टेब्लिश्ड हुई मानते हैं।
हम्म।
कुछ लोग उन्नीस सौ पचास पैंसठ को नई कहानी का समय मानते हैं, कुछ लोग सन उन्नीस सौ छप्पन में नई कहानी का मान्यता दिलाते हैं और उन्नीस सौ बासठ पैंसठ के दौरान नई कहानी के विरोध में अकहानी आंदोलन को दाखिला हुआ मानते हैं। rajkamal chaudhary ने अपने को न तो कभी कहानी लिखने वालों के जुलूस का हिस्सा माना, न अन्य किसी का। उन्होंने कहानी को सिर्फ कहानी माना और लिखते रहे।
हाँ सही है सही है।
जी।
अच्छा ये जो rajkamal chaudhary का जीवन है उसमें कहिए कि समतल मैदान बहुत कम है,
जी जी। उन्होंने विषय भी तो सर ऐसा चुना था।
गड्ढे हैं, बीहड़ हैं, इसलिए उनको आलोचनाओं का शिकार बहुत होना पड़ा।
जी। जी।
उनके साहित्य में जीवन की खोज है। अनेक प्रेम प्रसंग उनके रहे हैं जिनका उल्लेख स्वयं इन्होंने किया।
कितने? जी जी जी।
आमतौर पर हिंदी में आदत लोगों की ये है कि प्रेम करेंगे पर चोरी चोरी, चुपके चुपके।
चोरी जो छुपाएँगे उसको। जी।
rajkamal chaudhary इसके ठीक उल्टा प्रेम करते थे तो उसकी अपने साहित्य में और जीवन में घोषणाएँ करते रहते थे, इससे लोग उनसे नाराज रहते थे। असल में rajkamal chaudhary को जीवन में उतना स्वीकार नहीं किया गया जितना।
नहीं किया गया। नहीं, इसमें तो मैं समझता हूँ सर कि देवशंकर नवीन का बहुत हाथ है सर, और बहुत काम किया इन्होंने हिंदी वालों के सामने लाने में।
हाँ बहुत हाँ उनकी रचना यात्रा बहुत लंबी नहीं है rajkamal chaudhary की, क्योंकि जीवन ही बहुत लंबा नहीं था।
जी। जी जी। पैंतीस पैंतीस की सैंतीस वर्ष कितने साल थे?
नहीं नहीं, फिफ्टीज से अच्छा वो जीवन में मुझे एग्जैक्ट ध्यान,
अच्छा फिफ्टी, जी जी। जी जी हाँ वही सर, कम ही मिला है लेकिन सर कम ही मिला है।
हाँ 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 तो ये जो है वो उन्नीस सौ चौवन पचपन से लेकर लगभग छाछठ सड़सठ तक, माने मोटे तौर पर दस साल का ही उनका लेखन का पीरियड।
और उसमें सर हिंदी में rajkamal chaudhary के नौ तथा मैथिली में तीन उपन्यास हैं और सौ कहानियां हिंदी में, और उन्होंने जिक्र किया है कि मैथिली में भी बहुत सारी कहानियां हैं।
हाँ एकदम। हाँ हाँ। अब rajkamal chaudhary को आम तौर पर अकविता, अकहानी, भूखी पीढ़ी और अंत में जीवन के नक्सलबाड़ी विद्रोह से जोड़कर देखा जाता है।
जी। हम्म।
इन्होंने इसके ब्यौरे दिए हैं, मेरे पास सब वो है। उनकी कविताएं बहुत महत्वपूर्ण हैं।
बहुत महत्व।
मुझे पूरा संग्रह पहले भी छपा है। सुरेश शर्मा ने इस अकाल बेला में नाम से एक कविताओं का संग्रह किया उसका उल्लेख किया है नवीन ने।
जी जी जी।
दूसरा, उनकी जो महत्वपूर्ण कविताएं मानी जाती हैं, एक है मुक्ति प्रसंग नाम, बहुत है, लंबी कविता है, बल्कि अलग से पुस्तकाकार छपी थी।
बहुत चर्चित कविता है, लंबी कविता है, छपी थी। जी।
कहानी उपन्यास दोनों में लिखा है, जैसा आपने बताया ही।
जी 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 जी।
उन
अड़तीस कहानियां मैथिली में हैं और सौ कहानियां हिंदी में हैं।
हाँ, वही वही वही।
बहुत है सर।
हाँ, उपन्यास भी ये सब हैं।
जी जी।
rajkamal chaudhary की एक विशेषता यह भी है कि भारतीय समाज, राजनीति, संस्कृति और साहित्य में जो पाखंड का प्रचार प्रसार है, उसके विरुद्ध rajkamal chaudhary बराबर सवाल करते रहे और अपनी चिंता जाहिर करते रहे।
जी। करते रहे।
लगभग rajkamal chaudhary को मैं कबीर की तरह का साहित्यकार समझता हूँ कि
जी। अपने समय से बहुत आगे का विषय उठाया सर उन्होंने।
हाँ, मैं ये भी बताना चाहता हूँ कि rajkamal chaudhary पर हिंदी में कविताएं लिखी गई।
जी।
नागार्जुन ने दो कविताएं लिखी।
सर बहुत सारी किताबें लेकर आए हैं।
हाँ, एक कविता का एक हिस्सा सुना रहा हूँ और उससे लगेगा कि बाबा rajkamal chaudhary को कितना समझते थे और कितना पसंद करते।
जी। rajkamal chaudhary पर उन्होंने कविता, अच्छा अच्छा।
हाँ, दो कविताएं हैं, एक नहीं दो कविताएं।
जी जी।
शीर्षक है अच्छा किया उठ गए हो दुष्ट।
अरे वाह। जी
कविता लिखी है कि तृप्ति और सुख की वैयक्तिक डोंगियों में बैठे इत्मीनान का आनंद भोग रहे थे मुट्ठी भर लोग।
जी।
उनकी ओर उठाकर तना हुआ हाथ चीखे तुम ऊँची आवाज़ में। चोटे हैं ससुरे, पाजी हैं ससुरे, गद्दार हैं साले, पकड़ो पकड़ो, भागने न पाए। इस पर हम चार जने लगे खुसुर फुसुर करने। लंबी कविता है और जो मैं पहले कह रहा था कि rajkamal chaudhary पाखंड के विरोधी थे।
लंबी कविता। विरोधी थे।
rajkamal chaudhary पर व्यक्तिगत रूप से भी उनसे बहुत प्रभावित थे और एक बहुत अच्छी कविता लिखी है धूमिल ने।
धूमिल ने जी।
धूमिल की कविता की दो चार पंक्तियाँ सुनाकर अपनी बात मैं समाप्त करूँगा।
जी।
देखिए, कविता लंबी है।
लेकिन सर ये है कि rajkamal chaudhary का चूँकि व्यक्तित्व विद्रोही था इसलिए नागार्जुन और धूमिल जैसे विद्रोही कवियों ने उनको पसंद भी किया है।
हाँ। वही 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 वही।
ये बड़ी बात है सर और जी जी हाँ सर सुन।
हाँ वही वही वही। उसे ज़िंदगी और ज़िंदगी के बीच कम से कम फासला रखते हुए जीना था।
जी अरे वाह।
यही वजह थी कि एक की निगाह में हीरा आदमी था, दूसरे की निगाह में कमीना था।
जी जी
एक बात साफ़ थी कि उसकी हर आदत दुनिया के व्याकरण के खिलाफ थी।
जी। अरे वाह बहुत अच्छी कविता है। एक अध्याय इसी किताब में है सर जो देवशंकर नवीन ने लिखी है समाज नहीं चाहता उजाले का नंगापन।
हाँ।
इस अध्याय में उन्होंने एक बड़ी जो मुझे बहुत महत्वपूर्ण लगा कि उन्होंने ये दिखाने की कोशिश की एक rajkamal chaudhary ने किसी के प्रभाव को कभी नहीं माना अपने लेखन में।
हाँ।
मैं एक दो प्रसंग सर पढ़ रहा हूँ इस किताब से।
हाँ हाँ।
कहना कठिन है कि उन पर किन महान हस्तियों का प्रभाव पड़ा। वे सर्वोन्मुखी प्रतिभा के स्वामी थे, स्वयं में एक संस्था साबित हो गए।
हम्म।
शरीर में रहकर शरीर मुक्ति और समाज में रहकर समाज मुक्ति जीवन बिताते रहे। जीवन से मुक्ति का प्रयास ही उनके लेखन का वास्तविक प्रयास था।
हम्म
आगे एक और प्रसंग है सर।
हम्म।
तय है कि सर्वांग रूप से rajkamal chaudhary पर किसी का प्रभाव खोज लेना सुकर नहीं है। उनका अध्ययन क्षेत्र किसी भाषा विशेष, जाति विशेष, संप्रदाय या क्षेत्र विशेष तक सीमित नहीं था। विराट फलक पर संसार भर की भाषाओं, संस्कृतियों से प्रत्यक्ष या परोक्ष रूप से उनका जुड़ाव बना हुआ था। इस पर तो सर आपने मतलब बतलाया ही कि किस तरह से उन्होंने बहुत सारी चीज़ें मतलब कविता भी लिखा, उन्होंने कहानी, उपन्यास मैथिली में भी लिखा, हिंदी में भी लिखा।
हाँ।
जी।
विचारात्मक निबंध उन्होंने लिखे।
उन्होंने लिखे।
जीवन के आखिरी दिनों में एक आलोचना पत्रिका में उनका लेख छपा था, जिसमें उन्होंने कहा कि अब मैं जनता से जुड़ना चाहता हूँ।
जी जी। अच्छा अच्छा। अच्छा अरे वाह।
हम्म, ये घोषणा की थी उन्होंने।
जी तो आपकी ही बात को सिर्फ नवीन जी के शब्दों में कह दे रहा हूँ, उन्होंने किताब में जो लिखा है, बहुविधावादी रचनाकारों के साथ एक संकट सदा ही लगा रहता है।
उनकी किसी खास विधा की रचना को अधिक प्रभावी देखकर लोग अक्सर उन्हें उसी विधा के रचनाकार मानने लगते हैं। धीरे धीरे वह रचनाकार भी अपने को उसी विधा में केंद्रित कर लेता है और अंतिम रूप से एक विधा का होकर रह जाता है। पर rajkamal chaudhary के साथ ऐसा नहीं हुआ। कुछ ने उनके कवि रूप को श्रेष्ठ माना, कुछ ने कथाकार रूप को, कुछ ने उन्हें मैथिली का बड़ा लेखक माना, कुछ ने हिंदी का। पर निर्णयात्मक रूप से कहना कठिन है कि वे कथाकार बड़े हैं या कवि, उपन्यासकार, अनुवादक, निबंधकार, समीक्षक। यहाँ तक कि उनके पत्रों और डायरियों तक में समाजशास्त्रीय अध्ययन के गंभीर चिन्ह दिखाई पड़ते हैं। तो बिल्कुल ये सच हो गया सर।
हाँ हाँ चलिए।
हाँ, देवशंकर नवीन ने सर इसमें जीवन पर भी बहुत लिखा है और मुझे लगा थोड़ा सा कि उपन्यास पर थोड़ा और बड़ा लिख सकते थे वो, और थोड़ा बड़ा लिख सकते हैं।
हाँ लिखा है। हम्म हम्म, हम्म।
और सबसे बड़ी बात है सर कि इस किताब का जो प्रकाशन है, ये मैं श्रोताओं को जरूर बताना चाहता हूँ कि प्रकाशन विभाग से ये किताब छप कर आई है।
हाँ इसलिए सस्ती भी है।
हाँ, सस्ती भी है, एक सौ पचासी रुपये का सीधे पेपर बैक में है। और प्रकाशन विभाग बहुत दिनों बाद मुझे लगता है कि बहुत अच्छी किताब छप कर आई है।
हाँ हाँ।
तो सर इसके लिए नवीन जी को धन्यवाद, शुभकामनाएं, और आपने प्रकाश डाला तो मुझे लगता है कि बहुत अच्छा रहेगा।
हाँ।
ठीक है, नमस्कार।